हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम लोग रेनबो क्लास फिफ्थ से लेसन नंबर टेन पढ़ने वाले हैं, जिस लेसन का नाम है the clock से। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी लेसन है और अगर आप लोग इसे देखते हैं तो मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग इसे बहुत ही अच्छे से समझ लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं the clock से का मतलब क्या होता है। क्लॉक का मतलब मुझे ज़्यादा तो बताने की ज़रूरत है नहीं। क्लॉक का मतलब आप लोग जानते ही हैं, घड़ी होता है। तो फ्रेंड्स, घड़ी हमसे क्या-क्या कहता है, ये इसी के बारे में ये स्टोरी जो है, मतलब ये जो लेसन है वो बताया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, लिखा गया है it is six o'clock, it is morning. छः बज चुका है और it is morning और अब सुबह हो चुका है। ओके फ्रेंड्स, तो it is six o'clock and uh, लिखा गया है यहाँ पर it is morning, छः बज चुके हैं और सुबह हो चुका है, मतलब सुबह हो चुका है, छः बज चुके हैं। It is time to get up, यह समय जो है उठने का है, ठीक ना। जब छः बज गया है तो यह समय जो है उठने का है। Ravi wishes mother good morning, और रवि तुम अपनी माँ को विश करो, विश his mother, ठीक ना। जो, अ, यहाँ पर है friends, Ravi wish his mother good morning. Ravi जो है वो अपनी माँ को विश करता है, क्या बोलता है, गुड मॉर्निंग, अपनी माँ को वो गुड मॉर्निंग बोलता है। It is a quarter to nine. यहाँ पर बता दूं मैं फ्रेंड्स, क्वार्टर का मतलब, अ, क्वा-, अ, हर घंटे का जो पंद्रह मिनट कम होता है, मतलब जिसको पौने कहा जाता है। तो पौने नौ बज चुके हैं और रा-, और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स लिखा गया Ravi has a had up breakfast, his breakfast, और रवि के पास जो है उसका ब्रेकफास्ट था, ठीक ना। He is going to school, वह स्कूल जान, वह स्कूल जा रहा है। जब पौने नौ बज चुके हैं तो उसके पास उसका लंच भी है और तब वह स्कूल जा रहा है। It is half past twelve. अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं बता दूँ, हाफ पास्ट जब कभी भी लिखा जा, अ, लिखा गया होगा तो आप लोग को समझ लेना है कि साढ़े, मतलब आधे घंटे की बात की जा रही है। हाफ ट्वेल्व लिखा गया है, हाफ पास्ट ट्वेल्व, तो इसका मतलब ये है कि साढ़े बारह बजे, ठीक है। तो it is half past twelve मतलब साढ़े बा-, बारह बज चुके थे। और it is, it is afternoon, और दोपहर हो चुका था। दोपहर के बाद वाला जो समय होता है आफ्टरनून, उसकी बात यहाँ पर की गई है। It is, it is time for lunch, और यह जो साढ़े मतलब बारह, साढ़े बारह बज गया था, यह समय जो था वह लंच करने का समय था। Ravi is having lunch, Ravi जो है अपना लंच कर लेता है। It is half past five, और अभी जो है साढ़े पाँच बज चुके हैं। और यहाँ पर देखिए it is evening, और शाम हो चुका है।
It is time to play और यह जो समय है मतलब पाँच बज चुके हैं और शाम हो चुका है तो यह जो समय है, यह खेलने का समय है। Ravi is playing football Ravi football खेल रहा है in the play ground play ground में जो रवि है, रवि नाम का जो लड़का है, जिसने अपनी माँ को गुड मॉर्निंग विश किया था, वह जो है प्ले ग्राउंड में जो है फुटबॉल खेल रहा है। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए it is quarter past of seven अब लगभग मतलब पौने सात बज चुके हैं और रवि is studying Ravi जो है पढ़ाई कर रहा है is doing his homework और वह अपना होमवर्क कर रहा है, वह अपना जो गृह कार्य दिया गया था उसे वह कंप्लीट कर रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पर आगे देखिए लिखा गया है it is nine o'clock नौ बज चुके हैं it time to go to bed और बेड और ये जो समय है वो बिस्तर पर जाने का है मतलब सोने का है। ठीक है फ्रेंड्स और तब यहाँ पर रवि is sleeping Ravi जो है सो रहा है। तो फ्रेंड्स फाइनली जो मतलब the clock says लिखा गया है, इसका आप मतलब आप लोग देख ही लिए कि जो समय होता है हमें क्या क्या कहता है। हमें एक रवि के माध्यम से इसमें समझाया गया कि जब छः बज जाए तो हम लोग को उठ जाना चाहिए, उस समय अपनी मम्मी को या पापा को गुड मॉर्निंग बोलना चाहिए। तो इसमें जो है एक रवि नाम के लड़के के हिसाब से इस स्टोरी को बताया गया है कि जब वो साढ़े नौ बज जाता है तो वो क्या करता है मतलब पौने नौ बज जाता है तो वह अपना लंच लेकर के स्कूल की तरफ रवाना हो जाता है और करीब करीब साढ़े बारह बजे वह अपना लंच करता है, साढ़े पाँच बजे वह थोड़ा सा खेलता है प्ले ग्राउंड में फुटबॉल और लगभग सवा सात बजे तक, सॉरी फ्रेंड्स, पौने सात बजे तक वह क्या करता है, अपने होमवर्क को पूरा कर लेता है और नौ बजे तक वह पूरी तरह से सो जाता है। तो फ्रेंड्स ये रवि नाम के लड़के के बारे में सिर्फ कहानी बताई गई थी। उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको आइए आप लोगों को कहानी अच्छा लगा होगा और इसमें किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फ्रेंड्स इसके आगे मैं बस इतना बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं और आप लोग को इसी तरह के मतलब सभी लेसनों की वीडियोस अगर आप लोग ढूंढ रहे हैं तो मैं बता दूं कि मैं अपने चैनल पर क्लास फिफ्थ से लेकर के क्लास टेंथ तक के इंग्लिश यूपी बोर्ड की जो इंग्लिश है, मैं उन सभी लेसनों का हिंदी अनुवाद और उनके लगभग क्वेश्चन आंसर अपलोड करते रहता हूं। तो अगर आप इन सभी सिलेबस को ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही चैनल पर आए हैं। मैं आपको जो है सभी सब्जेक्टों को अवेलेबल कराता हूं। तो इसमें अगर किसी भी तरह की कोई भी त्रुटियां रह गई हो तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को अब यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये आप हमें ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video. Video देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।